Subject Go में आप सभी का स्वागत है। आज हम जानेंगे microsoft word में जो पैराग्राफ पे पूरा लाइन आ जाता है तो उस रेड कलर के लाइन को आप कैसे हटा सकते हैं। रेड कलर के भी लाइन आते हैं, ग्रीन भी आ जाते हैं और भी कई कलर के लाइन कभी-कभी आ जाते हैं। तो उन लाइन को कैसे आप हटा सकते हैं और कैसे स्पेलिंग और ग्रामर मिस्टेक को सही कर सकते हैं, ये हम जानेंगे। तो आइए जानते हैं कैसे आप पूरे पैराग्राफ से लाइन को हटा सकते हैं। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले microsoft word ओपन कीजिए और उसमें जहाँ पे भी लाइन आता है वहाँ से आप सही कर सकते हैं। सही करने का सही तरीका क्या होता है कि आप जो है, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये स्पेलिंग है, यहाँ पे एरर है, स्पेलिंग मिस्टेक है, तो इस पर राइट क्लिक कीजिए और उसके बाद आपके सामने ये सजेशन कुछ इस तरह का आता है। तो यहाँ पे कोई भी स्पेलिंग आप चुन सकते हैं, जो स्पेलिंग आपको यहाँ से मैच कर जाए, सही लगे वो आप चुन लीजिए। जैसे मुझे ये वाला सही लगा तो मैंने ये चुन लिया। उसी तरह से ऑर्गेनाइजेशन पे क्लिक करके मेरे को जो है ये वाला स्पेलिंग सही लगा तो मैंने ये चुन लिया, तो यहाँ से सही हो गया। दूसरा तरीका है कि आप जो है क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे रिव्यू मेन्यू में और यहाँ पे जाने के बाद देखिए यहाँ पे प्रूफिंग टूल में जाइए, यहाँ पे प्रूफिंग ब्लॉक में, और यहाँ से ये टूल को चुनिए स्पेलिंग और ग्रामर। इसे चुनने के बाद यहाँ पे अब आपको ये दिखाएगा कि जो स्पेलिंग आपने ये ऊपर लिखा है ये स्पेलिंग नहीं, ये स्पेलिंग होगा। तो क्या ये स्पेलिंग आपको चाहिए? अगर चाहिए तो यहाँ से चेंज कर लीजिए, और अगर आपको ये ऊपर वाला ही रखना है तो इसके लिए आप इग्नोर कर दीजिए। इग्नोर मीन्स होता है अनदेखा करना, तो लाइन जो है वो इसके नीचे से हट जाएगा, जैसे यहाँ पे लाइन आ रहा है ये। एक और तरीका है कि आप चाहे तो यहाँ पे ऐड टू डिक्शनरी कर सकते हैं, यानी कि यानी कि आप जो है इस नए शब्द को चाहे तो इसके डिक्शनरी में, माइक्रोसॉफ्ट के वर्ड के इस डिक्शनरी में ऐड करा सकते हैं। ऐड कराने से क्या होगा, जब अगली बार आप कभी भी ये स्पेलिंग टाइप करेंगे, microsoft word में लिखेंगे ये शब्द, तो आपको जो है वहाँ पे नीचे जो है रेड कलर का लाइन नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि ये जो है स्पेलिंग इसके पास पहले से होगा तो ये मैच कर लेगा। तो ये हो गया। उसके बाद मैंने आपको बता दिया था कि हिंदी नाम जब भी आप इंग्लिश में टाइप करेंगे microsoft word में तो क्यों आता है लाइनिंग, इसके बारे में मैंने पहले आपको बता दिया। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उस वीडियो को भी ज़रूर देख लीजिएगा। उसके उसके बाद चलिए आगे देखते हैं कि पूरे पैराग्राफ से लाइनिंग को कैसे आप हटा सकते हैं। तो देखिए, पूरे पैराग्राफ से लाइनिंग को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, राइट क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे जो भी वर्ड जैसे ये आ रहा है तो यहाँ से इग्नोर कीजिए। एक तरीका और होता है इग्नोर ऑल का, जैसे आप यहाँ पे जाके करेंगे इग्नोर ऑल, तो देखिए इग्नोर ऑल भी करेंगे तो एक वर्ड से ही हटता है, ज़्यादा से नहीं हटेगा ये। एक तरीका और है आसान आपके लिए, क्या करेंगे आप अपने कीबोर्ड में स्पेलिंग और ग्रामर के लिए एफ सेवन दबा सकते हैं, और एफ सेवन दबा के भी आप चाहे तो इनको जो है हटा सकते हैं। लेकिन एफ सेवन दबाने से भी आपके सामने यही वाला फाइल खुलेगा, जैसा ये खुला है इसी तरह का खुलेगा, और इग्नोर इग्नोर क्लिक करना पड़ेगा उस पर। ये इग्नोर पे जो है बार बार क्लिक करके ही हटा सकते हैं। पूरे पैराग्राफ से लाइनिंग को एक बार में हटाने का तरीका नहीं है कोई भी, और इस तरह से हटेगा नहीं, क्योंकि लाइनिंग हमें तभी हटाने का मौका मिलेगा जब स्पेलिंग और ग्रामर मिस्टेक जो है सही होगा। और स्पेलिंग और ग्रामर मिस्टेक को आप एक क्लिक में पूरा सही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अलग अलग वर्ड पे अलग अलग स्पेलिंग होते हैं अलग अलग ग्रामर मिस्टेक हो सकता है उस पर तो उस पर जब तक आप स्पेलिंग मिस्टेक और ग्रामर मिस्टेक को सही नहीं करेंगे, तब तक पूरे पैराग्राफ से लाइनिंग को आप एक बार में नहीं हटा पाएँगे। तो उम्मीद है अब आप जान चुके हैं कि माइक्रोसॉफ़्ट वर्ड में पूरे पैराग्राफ से लाइनिंग को एक बार में नहीं हटाया जा सकता है। उसमें बार बार क्लिक करके ही हटाना पड़ेगा और ये क्लिक हमें इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि स्पेलिंग और ग्रामर दो तरह के एरर जो है माइक्रोसॉफ़्ट वर्ड में आते हैं ज़्यादातर। तो इन दोनों एरर को जब तक आप सही नहीं करेंगे तब तक लाइनिंग जो है वो नहीं हटेगा। एक तरीका है, आप चाहे तो इसमें जो है स्पेलिंग और ग्रामर जो मिस्टेक ये पकड़ता है उसको चाहे तो ऑप्शन को बंद कर सकते हैं, लेकिन वो मैं आपको बंद करने के लिए नहीं कहूँगा क्योंकि अगर वो आप बंद कर देंगे तो जब भी आप माइक्रोसॉफ़्ट वर्ड में कुछ भी टाइप करेंगे तो, तो उसमें स्पेलिंग या ग्रामर मिस्टेक होगा तो वो फिर आपको पता नहीं चल पाएगा क्योंकि वहाँ पे कोई लाइन ही नहीं आएगा, कोई भी वहाँ पे आपको दिखाया ही नहीं जाएगा। तो ये बहुत बड़ा एक गलती हो जाएगा। तो इसलिए जो है सही तरीका यही है कि आप माउस से क्लिक करके और एक एक करके नंबर वाइज जो है सभी वर्ड को, सभी शब्द को जो है आप माइक्रोसॉफ़्ट वर्ड में सही करें और इसी तरह से काम करें। तो उम्मीद है अब आप जान चुके हैं कि माइक्रोसॉफ़्ट वर्ड में पूरे पैराग्राफ से एक बार में लाइनिंग हटाने का कोई भी तरीका नहीं है। आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर अभी तक आपने Subject Go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नए वीडियो की जानकारी पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और देखते रहिए Subject Go और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.